स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर नेता सिविल सोसाइटी के चैंपियन्स कॉंग्रेस के प्यारे कार्य करता भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागर चामराजनगर दा नागरी का बंदुगले वेदी के मेल इर्थकत अल्ला कॉंग्रेस पक्ष्ट मुकंडरे सामाजी का तान दा अल्ला मुकंडरे कन्या कुमारी से कश्मीर तक यह भारत चोड़ो यात्रा चलेगी कन्या कुमारी इंदा कश्मीर और्गु सहा यह भारत यात्रे नडियत्ते इसका लक्ष जो बीजेपी की विचारधारा कि देश में नफ्रत फेलारी है हिंसा फेलारी है उसके सामने खड़ा होने का है यह यात्रा समिधान की रक्षा की यात्रा है यह जो हमारा तिरंगा है कॉंस्टिटुशन के बिना इस तिरंगे का कोई मतलब नहीं है इस यात्रा में हम सुबे छे बजे से शाम तक चलते हैं कभी बारिश होती है धूप होती है हम चलते हैं और मैं सिर्फ अकेला नहीं चलता हूँ लाखों लोग साथ साथ चलते हैं इस यात्रा में आपको नफरत हिंसा ये चीज़ें नहीं दिखाई देंगे हर धर्म के लोग हर जात के लोग हर भाषा बोलने वाले लोग एक साथ इस यात्रा में चलते हैं इस यात्रे लिए यल्ला दर्म दरू यल्ला बाशय और यल्ला जातिय और इस यात्रे लिए नमचते के नडिता है दार बीड में धक्का लगता है कोई गिरता है सब लोग उसको उठाते हैं मदद करते हैं कोई ये सवाल नहीं पूछता कि तुमारा धर्म क्या है तुम कौन सी भाषा बोलते हो तुमारी जात क्या है ये सवाल नहीं पूछते एकदम मदद कर देते हैं यही अमारा प्यारा हिंदुस्तान है इदे नम्म सुंदर वादा भारत देशा शांती का हिंदुस्तान शांती का भारत देशा भाईचारे का हिंदुस्तान और ये कन्या कुमारी से कश्मीर तक यात्रा चलेगी इसको कोई नहीं रोक सकता कोई शक्ति इस पदियात्रा को नहीं रोक सकती क्योंकि ये पदियात्रा हिंदुस्तान की आवाज है याव देश शक्ति यी रास्ट्र दली पपदे आत्रे ना निसली कागो दिले अकदर इदो रास्ट्र इदो बारत देश देश शक्तिय न उदना वेलरुसा साबित माडिते वे हम चलते हैं छे साथ आठ घंटे चलते हैं और इस पदियात्रा में हमसे लोग बिलकर हमें उनका दर्द बताते हैं बेरोजगारी के बारे में बताते हैं महिंगाई के बारे में बताते हैं किसानों के खिलाफ जो अत्याचार हो रहा है उसके बारे में बताते हैं राष्ट्रता राइतरा मेले येनु दबाली के धुर्टेना नडिता है द अधर्बगे थिलिषता है दा रहे। PSU को जो प्राइविटाइज करा जा रहा है उसके बारे में बताते हैं। पूरा हिंदुस्तान अपना दर अपना दुख इस यातरा को बताता है। 15 मिनट भाषन होता है। कि कश्मीर से कन्या कुमारी तक चलने की क्या जरूरत पड़ी। लोक तंत्र में अलग अलग इंस्टिटूशन होते हैं। प्रजाप्रभुत्व दल्ली हलवारू संग समस्तिकली इरुत्ते हैं। मीडिया होती है। माध्यम दवरू साइदार है। पार्लिमेंट होता है। पार्लिमेंट ही दे। ये सब रास्ते विपक्ष के लिए बंद कर दिये गए है। मीडिया में हमारी बात नहीं कहीं जाती। पूरा कंट्रोल सरकार का मीडिया पे रहता है। पार्लिमेंट पे हम कुछ बोलना चाहे। वह हमारा माइक बंद कर दिया जाता है। विदान सबा को चलने नहीं दिया जाता है। इसलिए हमारे पास सिर्फ यही रास्ता बचा है। जनता के साथ हजारों किलोमेटर चलने का रास्ता यही विपक्ष के पास आज बचा है। और इस रास्ते पर चलने से हमें कोई नहीं रोक सकता है। क्योंकि इस पर हम नहीं चल रहे हैं। आप सब का मैं आज धन्यवाद करना चाहता हूं। अगले 20-25 दिन आप मेरे साथ ऐसी कड़ी दूप में चलोगे। और जो करनाटक का दर्द है। जो करनाटक का दुख है। उसको आप सब सुनोगे। करनाटक में जो भ्रष्टचार है, जो बेरोजगारी है, जो महेंगाई है। उसके बारे में आप सब को सुन्दे को मिलेगा। आप सब का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार जैर।